हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ जो plan शेयर करने जा रहा हूँ, इसका जो Plot size है, मतलब जो प्लॉट का लेंथ एंड ब्रेड्थ है, ये है forty one feet in length and twenty seven feet in width. चौड़ाई में सत्ताईस फीट है, लंबाई में इकतालीस फीट है। ठीक है, तो इसमें मैंने एक टू बी एच के वाला house plan ड्रा किया हूँ जो ईस्ट फेस का रहेगा, ईस्ट फेस। ठीक है, तो मैंने ऑलरेडी ये plan ड्रा कर लिया हूँ। अभी इसे मैं वॉल फिलिंग करूँगा, डोर्स वगैरह विंडो वगैरह सब कुछ मार्किंग करूँगा और आगे आपको डायमेंशन के साथ एक एक करके डिटेल्स में बताते जाऊँगा। तो पहले मैं इसे वॉल फिलिंग कर लेता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने मैक्सिमम दीवार को नौ इंच के रखा हूँ और एक छोटा छोटा दो दीवार है जो इनर वाल है, इंटरनल वाल, पार्टीशन वाल है, वो मैंने पाँच इंच का रखा हूँ। बाकी सारी दीवार को नौ इंच का रखा हूँ। तो ये ब्लू कलर में करते जाऊँगा, ये आपका नौ इंच का दीवार रहेगा और जो मैं पिंक कलर में कलर करूँगा वही दीवार आपका पाँच इंच का रहेगा। ठीक है, तो पहले मैं नौ इंच का दीवार को कलर कर दूँगा। ठीक है, यहाँ पे ये मेरा वर्टिकल वाल ख़त्म हो गया। अब ऐसे ही हॉरिजॉन्टल वाल को भी कलर करूँगा जैसे मैंने वर्टिकल वाल सारे को कलर किया था। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये एक सब्सक्राइबर का रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैं ड्रा कर रहा हूँ, जिसने मेरे को अपना प्लॉट एरिया के साथ साथ अपना रिक्वायरमेंट के बारे में डिटेल्स में मेरे को कमेंट में भेजे थे। तो आशा करता हूँ कि उनका रिक्वायरमेंट पूरा फुलफिल हो पाए। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने साढ़े नौ इंच दीवार कलर कर लिया। अभी ये जो छोटा दीवार ये पाँच इंच का रहेगा, पिंक कलर में जो किया, और इधर एक दीवार जो पाँच इंच का रहेगा, ये भी पिंक कलर में कर लेंगे। ठीक है, अब क्या करूँगा, ग्रीन कलर में जितना मैंने विंडो और वेंटिलेटर छोड़ा हूँ इसे कलर कर दूंगा। ये हो गया हमारा वेंटिलेटर्स और विंडोज। ठीक है, ये छोटा छोटा वेंटिलेटर दोनों रहेगा और बाकी विंडो है। इसके बाद डोर्स बना लेंगे। ये हमारा मेन डोर है, ये मैंने चार फीट का रखा हूँ और बाकी ये जो छोटा डोर ये दो फीट छः इंच का, और ये वाला छोटा डोर दो फीट दो फीट छः इंच का, और बाकी जितने बेडरूम और किचन का ये डोर तीन फीट तीन इंच का रहेगा। ठीक है, तीन फीट तीन इंच स्टैंडर्ड साइज है, तीन फीट तीन फीट तीन इंच ऐसा ही रखा जाता है घर का दरवाज़ा सब।
ठीक है, आप चाहे तो मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा plan. अभी मैं इस plan के बारे में आगे आपको डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल में नया है या अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो इस plan के बारे में आगे मैं आपको डिटेल्स में बताता हूँ। इधर है हमारा ईस्ट की दिशा, जो घर का फेस रहेगा। घर के पीछे की तरफ है वेस्ट, और मकान का लेफ्ट साइड में रहेगा, घर का लेफ्ट साइड में रहेगा नॉर्थ, और राइट साइड में रहेगा साउथ की दिशा। ठीक है, अब हमारा जो घर के तीनों तरफ ये हमारा पड़ोसी का मकान है, पड़ोसी का प्लॉट है। तो हम यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए वेस्ट की दिशा में तीन फीट का स्पेस छोड़ा हूँ पूरा लंबाई में, ताकि हमको प्रॉपर वेंटिलेशन मिल सके। ऐसे ही मैंने साउथ की दिशा में भी दो फीट का स्पेस छोड़ा हूँ ताकि हमको प्रॉपर वेंटिलेशन मिले और घर को मेंटेनेंस हो पाए फ्यूचर में। ऐसे ही नॉर्थ की दिशा में भी दो फीट का मैंने स्पेस छोड़ा हूँ फ्यूचर मेंटेनेंस और वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए। ठीक है, फिर आगे की तरफ जो हमारा मेन रोड है, ये आगे ईस्ट की दिशा में जहाँ जिस तरफ हमारा घर का फेस रहेगा वहाँ पे भी मैंने एक डेढ़ फीट का स्पेस छोड़ा हूँ ताकि हमारा जो घर को सेफ्टी मिले और हमारा विंडो को जो हम सनसेट देंगे यहाँ पे प्रोजेक्शन आएगा <clears throat> तो ये हमको सेफ रहे हमारा। ठीक है, तो हमने इधर इसलिए डेढ़ फीट का स्पेस छोड़ दिया हूँ। इसके बाद ये रहा हमारा एंट्रेंस, जो मेन डोर है। <clears throat> यहाँ पे हम दो स्टेप बनाएंगे। ठीक है, घर को तो अब यहाँ पे हम एंट्री करेंगे घर को, मेन डोर एंट्री करने के बाद ये हमारा एक बड़ा सा हॉल मिलेगा। ये है हमारा ड्राइंग कम डाइनिंग हॉल। ठीक है, डाइनिंग हॉल, इसका जो डायमेंशन है ये चौड़ाई में रहेगा दस फीट और लेंथ में रहेगा सोलह फीट का, सिक्सटीन फीट। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे जब हम राइट तरफ देखेंगे घर को एंट्री करके तो हमको एक छोटा सा पूजा रूम मिल जाएगा, जिसका चौड़ाई रहेगा पाँच फीट और लेंथ रहेगा सात फीट का। और इसके बाद जब लेफ्ट की तरफ देखेंगे, लेफ्ट कॉर्नर में हमारा किचन, क्योंकि ये पूरा हमारा वास्तु के हिसाब से बनाया हूँ, इसका चौड़ाई रहेगा सात फीट और लेंथ रहेगा दस फीट का। ठीक है, फिर यहाँ पे आपको एक साढ़े चार फीट का आर्च मिल जाएगा, साढ़े चार फीट का आर्च। ठीक है, जब हम आर्च में जाएंगे तो हमको एक सीढ़ी मिलेगा छत के ऊपर जाने के लिए। ऐसे जाएंगे हम, यहाँ पे लैंडिंग करेंगे, फिर हम टर्न करके ऐसे जाएंगे, फिर यहाँ पे हम लैंडिंग करेंगे, फिर ऐसे टर्न करके यहाँ पे लैंडिंग करेंगे, फिर ऐसे ऊपर आएंगे। ठीक है, तो ये यहाँ पे मैंने सीढ़ी का चौड़ाई तीन फीट का रखा हूँ।
और तो हम सीढ़ी के नीचे से भी बहुत सारी स्पेस है, हम यहाँ पे भी वॉशिंग मशीन वगैरह रख के यूज कर सकेंगे इसमें बहुत सारी। इसके बाद हम सीढ़ी के नीचे सब जाएंगे तो यहाँ पे स्पेस है, तो हम एक वॉशिंग मशीन लगा लेते हैं वहाँ पे हैंड वॉश करने के लिए। इसके बाद भी यहाँ पे आपको बहुत सारी स्पेस मिलेगा जहाँ पर आप लोग सामान वगैरह रख सकते हैं, वॉशिंग मशीन वगैरह और कुछ सामान वगैरह इधर उधर का पड़ा हुआ सामान वगैरह रख सकते हैं। इसके बाद ये छोटा सा डोर जो दिख रहा है ये हमारा कॉमन टॉयलेट कम बाथरूम है। इसका चौड़ाई रहेगा साढ़े चार फीट और लेंथ में रहेगा हमारा सात फीट का। ठीक है, ये है सात फीट। इसके बाद ये रहा हमारा एक बेडरूम। ठीक है, ये हमारा मास्टर बेडरूम है, थोड़ा बड़ा है इसीलिए मैंने मास्टर बेडरूम रखा हूँ। इसका चौड़ाई रहेगा दस फीट तीन इंच और लेंथ रहेगा बारह फीट का। और यहाँ पे और एक बेडरूम, तो इसका जो साइज़ थोड़ा कम है, एक फीट का कम है। इसका चौड़ाई रहेगा दस फीट तीन इंच और लंबाई में ग्यारह फीट रहेगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा plan. आशा करता हूँ आपको मेरा ये plan, मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो एक लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Thank you.